Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे टेंथ एंड इलेवन जुलाई के important current affairs के क्वेश्चंस। इस video का जो PDF है फ्रेंड्स वो आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा, वो आप लोगों को मिलेगा टेलीग्राम पर। सभी वीडियोस के जितने भी चैनल पे आपको दिए जाती हैं वीडियोस, उन सभी के PDF आप यहाँ से ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं मोटिवेशन कोट से। If you can not do great things, do small things in a great way. अगर आप ग्रेट थिंग्स नहीं कर सकते, या कह लीजिए आप ऐसे बोल सकते हैं कि अगर आप लाइफ में बहुत बड़ा अचीव नहीं कर सकते तो छोटी-छोटी चीज़ों को ही बहुत बड़े तरीके से करिए, वही आपके लिए काफ़ी, आपको एक तरीके से बड़ा बना देंगी, आपको एकदम से एक तरीके से कहते हैं लाइफ में सक्सेस आपको जो है वो हासिल हो जाएगी। जब आप छोटी-छोटी चीज़ों को बहुत अच्छे ढंग से करेंगे, बहुत ही ग्रेट वे से करेंगे ना, तो बड़ी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो छोटी ही चीज़ें आपकी लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो जाएंगी। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज के इस क्लास को इम्पॉर्टेंट डे से। तो फ्रेंड्स इलेवेंथ ऑफ जुलाई, तो आज है इलेवेंथ ऑफ जुलाई जिस, जिस दिन आपका आता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, विश्व जनसंख्या दिवस। काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। तो 11 जुलाई को ये दिन मनाया जाता है। देखिए इस दिन ना जो पॉपुलेशन ग्रो हो रही है, क्योंकि जब ये पॉपुलेशन बढ़ती है तो उसके कुछ इम्पैक्ट भी पड़ती हैं, बहुत सारे इश्यूज़ भी आते हैं। इन सभी के बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है। इश्यूज़ में जैसे कि gender equality, the importance of family planning, poverty, maternal health, human rights etcetera. तो इन सभी चीज़ों के बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है। अब थीम, थीम भी इम्पॉर्टेंट है। देखिए इसकी, a world of eight billion towards a resilient future for all, harnessing opportunity and ensure rights and choices for all. तो ये इस बार की जो है इस दिवस की रही है थीम। चलिए फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं क्वेश्चन वन से। पहला क्वेश्चन है, in July 2022 Ranil Wickremesinghe has resigned as the prime minister of which country. अब आप सभी को ये ज़रूर पता होगा क्योंकि ये भी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर बने थे, कौन से देश के? श्रीलंका के। और इन्होंने जो है वो अपने पद से रिज़ाइन कर दिया है। तो याद रखेंगे कौन सा, कौन सी कंट्री है? Sri Lanka. He is a member of the parliament from the United National Party. He has been the leader of, uh, United National Party since 1994. उन्नीस सौ चौरानवे से ये इसके लीडर रहे। देखिए पहली बार नहीं है कि श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर बने थे, इससे पहले भी, अ, 1993 से लेकर 1994, फिर 2001 टू 2004, then 2015 to 2018 and 2018 to 2019 ये जो है श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये ईयर भी इम्पॉर्टेंट है।
और हाल ही में जो है वो इन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। अब देखिए बहुत सारे अभी रिसेंटली अपॉइंटमेंट्स हुए हैं प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के, तो ये रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए क्विक सा हम यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं। सोमालिया के देखिए अभी प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं कौन? हसन शेख महमूद। इसके अलावा यूएई में प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Then देखिए साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट के पद पर शपथ ली है यून सुक येओल ने। इसके अलावा जो पैट्रिक आची हैं ये आइवरी कोस्ट के रीअपॉइंट हुए, मतलब दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बने हैं। फ्रांस के द्वारा इमैनुअल मैक्रोन, फ्रांस में जो है वो इमैनुअल मैक्रोन बने हैं अगले पाँच साल के लिए यहाँ के प्रेसिडेंट। इसके अलावा देखिए कैटलिन नोवाक ये हंगरी की पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनी, इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा। जर्मनी में अपने सेकंड टर्म के लिए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं Frank Walter Steinmeier. Antonio Costa re elect हुए हैं पोर्तुगल के प्राइम मिनिस्टर पद पर। Xiomara Castro first female president बनी है होंडुरस की। बारबाडोस की जो प्राइम मिनिस्टर बनी है मिया मोतले, ये अपने सेकंड कॉन्जिक्यूटिव टर्म के लिए यहाँ की प्राइम मिनिस्टर बनी है। देन देखिए निकारागुआ के पाँचवें टर्म के लिए प्रेसिडेंट बनी है डैनियल ऑर्टेगा। उसके बाद कजाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं अली खान इस्माइलोव। तो ये काफ़ी सारी कंट्रीज़ मैंने कवर करी हैं क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे अपॉइंटमेंट्स हुए हैं इसी साल में, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, who will launch India's first ever artificial intelligence in defence symposium and exhibition at Vigyan Bhawan in Delhi. तो ये जो एग्जीबिशन है विज्ञान भवन इन दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया। अब किसके द्वारा इस प्रदर्शनी का शुभारंभ क्या कौन करेंगे? तो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स राजनाथ सिंह। अच्छा, राजनाथ सिंह जी के पास में कौन सी मिनिस्ट्री है? तो ध्यान रखेंगे डिफेंस मिनिस्ट्री है और इनके द्वारा ही इस एग्जीबिशन और जो सिंपोसियम है इसे लॉन्च किया जाएगा। अब इसको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है? तो भाई ऑब्वियसली बात है, देखिए department of defence, production ministry of defence के द्वारा जो है इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा। इस आयोजन के दौरान 75 जो न्यूली डेवलप्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रोडक्ट हो गए, जो टेक्नोलॉजीज़ हो गई, साथ ही में जितनी भी एप्लीकेशंस हैं जो कि डिफेंस में है उन सभी को यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। इन सभी का यूज़ देखिए आपके डिफेंस में किया जाता है। ये वही सारे प्रोडक्ट है, वही सारी टेक्नोलॉजीज़ है जिनको यहाँ पे लॉन्च इस इवेंट के दौरान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, with which of the following has the Union Health Ministry sign an MOU with the aim to eliminate TB in India. तो भारत में टीबी को ख़त्म करने के उद्देश्य से कौन सा इसमें से मंत्रालय है जिसके साथ ये एमओयू साइन किया गया है?
यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा। तो सही आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज। तो फ्रेंड्स देखिए, जो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री है इसने मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के साथ मिलकर ये एमओयू साइन किया है। ये जो एमओयू है ये 2025 तक भारत में टीबी को ख़त्म करने के लिए जो प्राइम मिनिस्टर्स का एम्बिशियस टारगेट रखा गया है उस टारगेट को प्राप्त करने के लिए एक साझेदारी बनाएगा कि भाई हम उस टारगेट को अचीव कर सकें कि 2025 तक पूरी तरीके से टीबी जो है वो इंडिया में एंड हो जाए। तो यही उद्देश्य है इस एमओयू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has launched revised schemes of cash awards, national welfare and pensions to sports person. तो स्पोर्ट्स पर्सन को पेंशन हो गया, कैश अवार्ड्स या नेशनल वेलफेयर को रिवाइज, मतलब जो इसकी स्कीम है ना उनको रिवाइज करने, मतलब संशोधित जो योजनाएँ हैं ये किसने शुरू करी हैं। अब थोड़ा सा स्पोर्ट्स लाइन से संबंधित है तो आप समझ ही जाइएगा कि अनुराग ठाकुर ने इसे लॉन्च किया है। इनके पास में कौन सी मिनिस्ट्री है, तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है किसके पास, अनुराग ठाकुर जी के पास। इन्होंने यहाँ पर इस संशोधित योजनाओं को शुरू किया है। ऑल्सो देखिए, इन्होंने न्यू दिल्ली में जो नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड हो गया, या कह लीजिए इसके अलावा एक वेब पोर्टल को भी जो है वो लॉन्च किया है। ये जितनी भी रिवाइज्ड स्कीम है ना, ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या लेके आएगी, ट्रांसपेरेंसी लेके आएंगी और इसकी वजह से जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो इसी पर्पज़ से इन रिवाइज्ड स्कीम्स को फिर से यहाँ पे लॉन्च किया गया है अनुराग ठाकुर जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, in which city Prime Minister Narendra Modi has inaugurated the Akshaya Patra Foundation new mid day meal kitchen in July 2022। कौन से शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अक्षय पात्र फाउंडेशन की नई मिड डे मील रसोई का उद्घाटन किया है? तो रिसेंटली अभी वाराणसी में जो है फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया गया है। तो जो ये सेंट्रलाइज्ड किचन है अक्षय पात्र फाउंडेशन, ये डिस्ट्रिक्ट के 282 स्कूल्स में एक लाख से भी ज़्यादा बच्चों की सेवा करने में सक्षम बनाएगी। It is Akshaya Patra sixty second kitchen in country. तो कंट्री की तो ये भाई कौन से नंबर की किचन है, सिक्सटी सेकेंड। और देखिए यूपी में इसको लॉन्च किया गया तो यूपी की ये कौन से नंबर की किचन है, पाँचवें नंबर की किचन है। थोड़ा सा इस बात पे भी ज़रा ध्यान रखिएगा। और इसे लॉन्च किसके या इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा। कुछ हम प्राइम मिनिस्टर मोदी से रिलेटेड current affairs की बात करते हैं। तो देखिए अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने अखिल भारतीय शिक्षा समागम को भी इनॉग्रेट किया और ये इनॉग्रेशन भी वाराणसी में किया गया। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा क्रांति गाथा को इनॉग्रेट किया गया। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने किसान ड्रोन यात्रा को इनॉग्रेट किया, साथ ही में हंड्रेड किसान ड्रोन्स को फ्लैग ऑफ भी किया है।
प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने 550 टन कैपेसिटी गोबरधन प्लांट को इंदौर में इनॉग्रेट किया। तो फ्रेंड्स, ये हमारे मोदी जी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। In which city union minister environment, जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, उन्होंने लॉन्च किया है हरियाली महोत्सव। तो हरियाली महोत्सव को किसने लॉन्च किया, ये क्वेश्चन भी बन सकता है। भूपेंद्र यादव जी ने, और कहाँ पर किया है, तो आपका आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली में। ये जो इवेंट है देखिए, ये इवेंट एक तरीके से अवेयरनेस क्रिएट करेगा ट्रीज़ की इम्पोर्टेंस की, ताकि हम क्या कर सकें, अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकें प्रेजेंट यानी आज के लिए, एज वेल एज एज हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए भी। तो इसी के ऊपर ये पूरा का पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था। The festival involve planting 75 saplings in 75 urban forest spaces across the country. तो ध्यान रखेंगे, दो तरीके से क्वेश्चन बन सकता है कि हरियाली जो फेस्टिवल है ये कहाँ पे इसको लॉन्च किया गया, तो न्यू दिल्ली में, और किसके द्वारा किया गया, तो भूपेंद्र यादव जी के द्वारा। कुछ और न्यूज़ को रिवाइज़ करते हैं तो देखिए, यूनियन कल्चर मिनिस्टर जो हैं जी किशन रेड्डी, इन्होंने इनॉग्रेट किया ज्योतिर्गम्य, जो कि फेस्टिवल है जहाँ पे अनसंग परफॉर्मेंस के टैलेंट को शोकेस किया गया। Union minister doctor Jitendra Singh के द्वारा सीस्मोलॉजी ऑब्जर्वेटरी को इनॉग्रेट किया गया जम्मू कश्मीर के उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में। इसके अलावा यूनियन मिनिस्टर मनसुख मांडविया जी ने इनॉग्रेट किया the national food laboratory of FSSAI, कहाँ पर, बिहार के रक्सौल में। तो फ्रेंड्स, ये भी हमारी कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। देखिए, मैं आपको रिवीजन कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा कराऊँ, क्योंकि रिवीजन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप current affairs को याद रखना चाहते हैं लंबे समय तक, तो रिवीजन उसके लिए सबसे सबसे इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the newest airline of India which has received the air operator certificate from the aviation regulator DGCA? तो अभी जो है नई एक एयरलाइन शुरू हुई है और उस एयरलाइन का नाम क्या है, अक्ष एयर। तो अक्ष या अकासा एयर जो भी इसको प्रोनाउंशिएट करेंगे, तो ये अभी एक नई एयरलाइन जो है इंडिया में शुरू हुई है। The grant of air operator certificate is the final step for airline launch. जो अकासा, इसे पढ़ेंगे अकासा, जो अकासा एयर है ना, will start commercial operations by July 2022. It is backed by billionaire Rakesh Jhunjhunwala. मतलब राकेश झुनझुनवाला को इसका समर्थन प्राप्त है, मतलब उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हेल्प करा है इस एयरलाइन को। और इसको वैसे इसकी स्थापना हो गई थी 2021 में, लेकिन इसे कमीशन जो है वो अब किया गया, मतलब एक तरीके से कहते हैं ना कि चालू जो किया गया है, तो वो ये अब रिसेंटली ही चालू हुई है।
अगला क्वेश्चन है the government of West Bengal and dash have signed an agreement to help tourist travel between the two states with ease. यानी दोनों राज्यों के बीच आसानी से यात्रा करने के लिए कि जितने भी टूरिस्ट आते हैं उनको काफ़ी ईजी हो जाए एक तरीके से यहाँ पे ट्रेवल करने के लिए, तो उनकी मदद करने के लिए एक एमयू एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। किस किस के बीच में? एक तो है स्टेट वेस्ट बंगाल और दूसरा स्टेट जो है वो है सिक्किम। तो इन दोनों के बीच ये, ये एग्रीमेंट साइन हुआ है। इस एग्रीमेंट के तहत देखिए जितने भी वेस्ट बंगाल में रजिस्टर्ड कमर्शियल व्हीकल्स हैं वो ड्रॉप करेंगे टूरिस्ट को at their hotels in different destinations of Sikkim. इससे पहले सिक्किम में जो वेस्ट बंगाल के रजिस्टर्ड व्हीकल्स थे उन पर रेस्ट्रिक्शंस थी, तो वो नहीं आ सकते थे देखिए वहाँ पे, लेकिन अब इस रेस्ट्रिक्शंस को हटाया गया है ताकि यहाँ पे जो टूरिस्ट है या जो टूरिस्ट आते हैं वो इजी यहाँ पे ट्रेवल कर सकें। थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम यहाँ पे सिक्किम की। तो देखिए फ्रेंड्स, सिक्किम की जो कैपिटल है वो है गंगटोक, गवर्नर है गंगा प्रसाद, चीफ मिनिस्टर है प्रेम सिंह तमंग। अगर हम मैप में सिक्किम की लोकेशन देखें तो आप देख सकते हैं छोटा सा बहुत स्टेट है सिक्किम, जो कि भूटान और नेपाल के बिल्कुल बीचों बीच में है। यहाँ आप देख सकते हैं बीच में ही लोकेटेड है। और हिमालय का जो पार्ट है, आप कह लीजिए जो कंचनजंगा है, जो कि इंडिया का हाईएस्ट माउंटेन है, ये भी कहाँ पे है? सिक्किम में है। अगला क्वेश्चन है विच स्टेट और UT government has launched mission Kushal Karmi programme to upgrade the skills of construction workers. तो मिशन कुशल कर्मी जो कार्यक्रम है ये शुरू किसके द्वारा किया गया है? दिल्ली की गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए ये जो प्रोग्राम है इसे लॉन्च किया है दिल्ली के deputy chief minister Manish Sisodia ji ने। Very important point. अब इसमें क्या होगा, जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं उनको यहाँ पे स्किल्स या आप कह लीजिए ऑन the job skill उनको यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी ताकि वो और अच्छी नई नई स्किल्स को सीख सकें, उनको यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाएगी। तो गवर्नमेंट का उद्देश्य है कि वो दो लाख वर्कर्स को इस, इस साल में जो है वो पूरी तरीके से ट्रेन कर दे ताकि वो और बेहतरीन ढंग से अपना वर्क कर सकें। तो इसे ही कहा गया है मिशन कुशल कर्मी प्रोग्राम, जिसको दिल्ली की सरकार ने शुरू किया है। अब फ्रेंड्स थोड़ी सी बात करेंगे हम दिल्ली की। आज दिल्ली के बारे में आपको जितना हो सकेगा बताने की कोशिश करूंगी। सबसे पहले दिल्ली की स्थापना किसने करी थी? अनंगपाल ने, जो कि तोमर डायनेस्टी के रूलर थे। दिल्ली में चीफ मिनिस्टर कौन है? अरविंद केजरीवाल। और लेफ्टिनेंट गवर्नर है इस टाइम पे विनय कुमार सक्सेना। दिल्ली जो हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस हैं सतीश चंद्र। दिल्ली की जो फर्स्ट वुमेन रूलर थी उनका नाम था रजिया सुल्तान। अगर बात करते हैं दिल्ली में इम्पॉर्टेंट स्टेडियम्स, तो देखिए वो कौन कौन से हैं? Jawaharlal Nehru stadium, Shivaji stadium, Arun Jaitley stadium, Ambedkar stadium, Major Dhyanchand national stadium. इसके अलावा जो मेन टूरिस्ट प्लेसेस हैं दिल्ली की वो है रेड फोर्ट, जामा मस्जिद, मोती मस्जिद औरंगजेब ने बनवाई थी। कुतुब मीनार, देखिए कुतुब मीनार का जो निर्माण है ना, ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था, लेकिन इसका निर्माण समाप्त या इसको एंड किसने किया था? इल्तुतमिश ने, ध्यान रखेंगे। इसके बाद है तुगल Tughlakabad fort, Jantar Mantar, India Gate, Rashtrapati Bhavan, Mughal garden, ह्यूमा हुमायूं tomb यानी हुमायूं का मकबरा। तो ये कुछ टूरिस्ट प्लेसेस हैं दिल्ली के। कुछ दिल्ली में समाधि स्थल लोकेटेड हैं जो कि बहुत एग्जाम में पूछते हैं, जैसे कौन कौन से हैं? शांतिवन जो कि जवाहरलाल नेहरू जी के समाधि स्थल है, राजघाट है महात्मा गांधी जी की, विजय घाट समाधि स्थल है लाल बहादुर शास्त्री जी की, वीरभूमि राजीव गांधी, किसान घाट चौधरी चरण सिंह, समता स्थल जगजीवन राम और एकता स्थल ज्ञानी जैल सिंह। तो ये हमें ध्यान रखना है, ये कुछ समाधि स्थल हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन हैं ये, इनके बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following has become the first state in the country to have thirteen expressway. तो तेरह एक्सप्रेसवे वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो सही आंसर है friends Uttar Pradesh. Prime minister Narendra Modi ji ने दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबे बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का अभी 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 रिसेंटली ही इनॉग्रेट ये किया है। ये क्या करेगा? बुंदेलखंड को दिल्ली से जोड़ेगा। तो इसी के साथ यहाँ पे तेरह एक्सप्रेसवे हो गए हैं और ऐसा पहला ऐसा स्टेट बना है जहाँ पे तेरह एक्सप्रेसवे हैं। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो फ्रेंड्स योगी आदित्यनाथ हैं यहाँ पे चीफ मिनिस्टर, आनंदीबेन पटेल हैं गवर्नर। जनसंख्या के मामले में सबसे, अगर हम बोले सबसे ज़्यादा जनसंख्या वो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। लोकसभा सीटें हैं 80, राज्यसभा सीट्स हैं यहाँ पे फ्रेंड्स 31। एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है दुधवा नेशनल पार्क। डैम में इंपॉर्टेंट है गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम जो कि है रिहंद रिवर पे। बात करते हैं अगर रजिस्टर्ड जीआई टैग की, तो कुछ हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं, जैसे वाराणसी ग्लास बीड्स हो गया, Lucknow chikan craft, mango Malihabadi Dasheri, Banaras brocades and saris, Gorakhpur का टेराकोटा, ये बहुत एग्जाम में पूछते हैं। इसके अलावा लखनऊ जारदोजी, तो ये कुछ रजिस्टर्ड जीआई टैग है उत्तर प्रदेश से। अगला क्वेश्चन है the centuries old seven day long colourful Kharchi Puja begun in which state. तो खारची पूजा या आपके लिए खारची महोत्सव है, ये कौन से राज्य में शुरू हुआ है? तो ये मनाया जाता है त्रिपुरा स्टेट में। तो एनुअली इसको सेलिब्रेट किया जाता है। इसका मतलब होता है जो खारची है ना, इसका मतलब होता है cleanse the sins of mortal soul, यानी नश्वर आत्माओं के पापों को शुद्ध करने के लिए ये मनाते हैं। इस फेस्टिवल में चौदह डिटीज़ यानी उनके जो कुल देवता हैं उनकी पूजा की जाती है, जिनमें से हैं शिवा, दुर्गा, विष्णु, लक्ष्मी, सरस्वती, कार्तिक, गणेश, ब्रह्म, आबादी, गॉड ऑफ वाटर जिन्हें कहते हैं, चंद्र, गंगा, अग्नि, कामदेव एंड हिमाद्री। तो वैसे आपसे ये फोर्टीन जो देवी देवता हैं उनके नाम नहीं पूछेंगे, आपसे ध्यान रखना है जो खारची पूजा है ये एक कलरफुल फेस्टिवल है जो कि त्रिपुरा में मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। कुछ और इंडियन फेस्टिवल्स के बारे में रिवाइज़ करते हैं तो देखिए आंध्र प्रदेश, यहाँ पे इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल में बहुत ज़्यादा पूछते हैं ब्रह्मोत्सव। मैं आपको इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट बता दूंगी यहाँ से, जैसे अरुणाचल प्रदेश से ध्यान रखिएगा, एक तो लोसार भी ध्यान रखो, मुरुंग ध्यान रखो, सोलांग और मोनपा, ये इम्पॉर्टेंट है। असम में तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अम्बुबाची, इसके अलावा भोगाली बिहू ये भी इम्पॉर्टेंट है, और देहिंग पटकाई तो नेशनल पार्क से आपको याद ही रहेगा। देन आता है बिहार, बिहार के लिए दोनों इम्पॉर्टेंट है, छठ पूजा और बिहुला। छत्तीसगढ़ में इम्पॉर्टेंट है माघी पूर्णिमा और बस्तर दशहरा। गोवा में सनबर्न फेस्टिवल बहुत एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। गुजरात में है नवरात्रि, कच्छ उत्सव, उत्तरायण, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल हैं गुजरात स्टेट से। तो ऐसी तरीके से देखिए हम रिवाइज़ भी करते चलेंगे साथ साथ में, ताकि हमारी जो करंट के अफेयर के साथ साथ हम स्टैटिक जीके भी करते रहें। अगला क्वेश्चन है कौन सा स्टेट है जो कि 27 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर 2022 के बीच थर्टी सिक्स जो नेशनल गेम्स होंगी इनकी मेज़बानी करेगा? तो इनकी मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? तो सही आंसर है गुजरात। ये जो प्रेस्टिजियस इवेंट है ये सात साल के गैप के बाद हो रही हैं। लास्ट ये 2015 में हुए थे, कहाँ पे? केरल में हुए थे। तो ध्यान रखेंगे काफ़ी लंबे गैप के बाद हो रहे हैं, तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आपका बन सकता है। अगला क्वेश्चन है which bank जिन्होंने साइन किया है एक एमयू इंडियन एयरफोर्स के साथ मिलके to manage the salary accounts of defence personnel. तो जितने भी रक्षा कर्मी हैं उनके वेतन खातों को मैनेज करने के लिए कौन सा बैंक हो जाएगा? एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक ने इंडियन एयरफोर्स के साथ मिलकर एमओयू साइन किया है। अब ये जो सैलरी अकाउंट्स है ना, इसमें 56 लाख रुपए तक का आपको एक्सीडेंटल कवर मिलेगा। साथ ही अगर एयर एक्सीडेंट हुआ है तो उसके लिए आपको एक करोड़ रुपए तक का जो दुर्घटना कवर है, एक्सीडेंट कवर है, वो आपको बेनिफिट यहाँ से दिया जाएगा। एक्सिस बैंक की शुरुआत हुई थी 1993 में, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और इसके सीईओ हैं अमिताभ कांत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who launched a book in Gujarati और इसका टाइटल है स्वाधीनता संग्राम न सुरवीरो। तो ये एक पुस्तक है जिसको जिसको लॉन्च किसने किया है? तो देखिए इस पुस्तक को लॉन्च किया है मीनाक्षी लेखी ने। मीनाक्षी लेखी एक्सटर्नल अफेयर और कल्चर स्टेट मिनिस्टर हैं और इन्होंने इस बुक को लॉन्च किया है और ये बुक किसमें है? गुजराती में। देखिए इस बुक में ना 75 फ्रीडम फाइटर्स की एक तरीके से उनकी जो भी जर्नी है उसको सेलिब्रेट किया गया है और जो भी सेक्रीफाइसेस यहाँ पर किए गए हैं उन सभी स्टोरीज़ को इस बुक में शेयर किया गया है। ये बुक स्वाधीनता का अमृत महोत्सव को एक तरीके से मार्क करती है। कुछ और बुक्स की बात कर लेते हैं तो देखिए crunch time Narendra Modi national security crisis, ये बुक लिखी डॉक्टर श्रीराम चोलिया ने। Unfilled barrels India's oil story Richa Mishra. On board my years in BCCI Ratnakar Shetty. अब द मिलेनियल योगी, अब ये बुक लिखी है दीपम चटर्जी ने। Brushed passport travelling the world as digital nomads book लिखी है Savi and with. Fearless governance Kiran Bedi. Golden boy Neeraj Chopra, ये बुक लिखी है नवदीप सिंह गिल ने। The legend of Birsa Munda Tuhin A Sinha and Ankit Verma. Bose the untold story of an inconvenient nationalist, ये बुक लिखी चंद्रचूर घोष। और Gajapati a king without a kingdom, ये बुक लिखी है अशोक बाल। तो फ्रेंड्स काफ़ी सारी बुक्स को हमने रिवाइज़ किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? तो डेप्यूटी यानी उप चुनाव आयुक्त के पद पर अपॉइंट किया गया है आर के गुप्ता को और इन्होंने टी श्रीकांत को रिप्लेस किया है। तो सिंपली बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। मेटा के जो नए चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बने उनका नाम है जेवियर ओलिवन। आरबीएल बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं आर सुब्रमण्य कुमार। प्रसार भारती के जो सीईओ बने हैं उनका नाम है मयंक कुमार अग्रवाल, जिनको एडिशनली डीडी डायरेक्टर के लिए भी अपॉइंट किया गया है। इंडो यूके कल्चर प्लेटफॉर्म के एम्बेसडर बने ए आर रहमान। एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर पद पे आ, का चार्ज लिया है आलोक कुमार चौधरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, who has won the Wimbledon single title. अभी रिसेंटली देखिए विम्बलडन हुआ है, उसमें हमें बताना है कि सिंगल्स का टाइटल किसने जीता है। तो राइट आंसर है यहाँ पे एलिना रायबकीना। तो फ्रेंड्स जो एलिना रायबकीना है ये कजाकिस्तान से है, ध्यान रखिएगा। और ग्रैंड स्लेम में आ, सिंगल जो चैंपियनशिप है ये जीतने वाली कजाकिस्तान की पहली ये टेनिस प्लेयर बनी है। तो इस पॉइंट को भी ज़रा थोड़ा सा मार्क करिएगा। इसी में देखिए अगर हम मेंस के फाइनल की बात करते हैं तो जो विम्बलडन हुआ है इसमें मेंस के फाइनल में किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। तो दोनों हमें अच्छे से ध्यान रखने हैं।
कुछ और स्पोर्ट्स न्यूज़ की बात करें तो देखिए अभी रिसेंटली रोहित शर्मा ये पहले कैप्टन बने हैं पूरे क्रिकेट की हिस्ट्री में जिन्होंने तेरह कॉन्जिक्यूटिव लगातार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस को जीता है। जसप्रीत बुमराह ने मोस्ट नंबर ऑफ रन्स यहाँ पर स्मैश कर दिए हैं टेस्ट क्रिकेट मैच में। टू इंडियन बॉक्सर्स, एक का नाम है Manisha Mohan 57 KG category and Praveen Hooda in 63 KG category, इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है I B A women's world boxing championship में। तो फ्रेंड्स ये भी हमें साथ ही में ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चन होते हैं फिनिश। नाउ फ्रेंड्स हम परसों मैंने आप लोगों से जो क्वेश्चंस पूछे थे, क्या क्या पूछा था? फर्स्ट पूछा था कि जो एक लाइफ सेविंग इंश्योरेंस प्लान है बीमा रत्न, इसे लॉन्च किसने किया है? तो एल आई सी ने इसे लॉन्च किया। सेकंड क्वेश्चन ये था कि कौन से बैंक ने अथर एनर्जी के साथ में पार्टनरशिप करी है? तो सही आंसर है एस बी आई। तो फ्रेंड्स आज के हमारे कमेंट है Anisha Singh, Priya and Abhishek Singh. Thank you so much guys कि आप सभी रेगुलर वे में हमारी वीडियोस पे कमेंट करते हैं, तो थैंक यू वंस अगेन। चलिए आज के क्वेश्चंस की बात करते हैं। Where has India's first para badminton academy been established? तो ज़रूर बताएगा कि पहली जो पैरा बैडमिंटन अकेडमी है कहाँ पे स्थापित की गई है। और फर्स्ट क्लास यानी रणजी ट्रॉफी में जो है ट्रिपल सेंचुरी बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? तो ये भी आप लोग मुझे जल्दी से अभी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने दो दिन का current affairs पूरी तरीके से अच्छे से कवर किया है। मैं आप लोगों से फिर से अगेन मिलूंगी नेक्स्ट video में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ गाइस मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि लाइक ज़रूर किया करें, शेयर करें इसे ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.